Hello dear students, this is Mujeeb and welcome back to our channel Treasure of Knowledge. Students, आज के वीडियो में आपको एक्सप्लेन कराने वाला हूँ Half Yearly Exam के क्वेश्चन पेपर को। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए स्टूडेंट्स, वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, ये Half Yearly Exam 2021 का क्वेश्चन पेपर है, आपकी class twelfth subject general English है। तो इसमें देखिए ईच क्वेश्चन कैरीज वन मार्क। तो यहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए गए हैं पूरे ऑब्जेक्टिव में आपको एक्सप्लेन कराने वाला हूँ। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, according to the poet the person nearest to him are. Poet के अकॉर्डिंग कौन लोग उसके सबसे करीबी हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं, members of his family, second number है फ्रेंड्स, कोवर्कर्स, ऑल ऑफ देम। तो स्टूडेंट्स इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ देम। जी हाँ, ऑल ऑफ देम, ये सभी के सभी पोइट के करीबी हैं, इसके फैमिली मेंबर्स भी हैं, फ्रेंड्स भी हैं, कोवर्कर्स भी हैं, ये सभी पोइट के करीबी हैं। जानते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड है, a word similar in meaning to the word attentive. आपको यहाँ पे अटेंटिव का सिमिलर बताना है। हाँ, अटेंटिव का सिमिलर बताना है, समानार्थी बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड अवेयर। अटेंटिव का राइट आंसर होगा अवेयर, मतलब कि इसका सिमिलर मीनिंग है। चलिए जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है, the word opposite in meaning of furthest. यहाँ पे आपको फर्देस्ट का अपोजिट बताना है, मतलब इसका आपको एंटोनाइम बताना है, विलोम बताना है। तो फर्देस्ट मतलब होता है सबसे दूर, तो इसका राइट आंसर होगा नियरेस्ट, जो होगा सबसे पास, सबसे करीबी। फर्देस्ट का अपोजिट होगा नियरेस्ट, ये सुपरलेटिव डिग्री है, तो इसका राइट आंसर होगा नियरेस्ट, सबसे करीबी। जानते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है, a word similar in meaning to a low quiet voice. तो अ लो क्वाइट वॉइस मतलब होता है धीमी आवाज़, बिल्कुल स्लो स्लो धीमी आवाज़, जिसका राइट आंसर होगा विस्पर, जिसको कहते हैं फुसफुसाना, whisper. Okay, a low quiet voice का सिमिलर मीनिंग होगा विस्पर। चलिए जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो स्टूडेंट्स हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है, a word similar in meaning to the word hear. Hear, तो हेयर मतलब होता है सुनना, तो हेयर का आपको यहाँ पे सिमिलर बताना है। तो स्टूडेंट आप भी गेस कर सकते हैं, इसका राइट आंसर होगा लिसन। लिसन मतलब भी सुनना होता है, हेयर मतलब भी सुनना होता है, लेकिन दोनों में बहुत डिफरेंस होता है। अब डिफरेंस क्या होता है इसके ऊपर हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे और हम जानेंगे कि हेयर और लिसन क्या होता है। ऑलरेडी वैसे मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, तो आप देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को जान लेते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, the opposite word of near is. Near का आपको यहाँ पे अपोजिट बताना है। तो पहले जान लीजिए नियर मतलब क्या होता है। नियर मीन्स होता है पास। जी हाँ, जब नियर मीन्स होता है पास तो इसका राइट आंसर होगा फॉर। फॉर मीन्स होता है दूर। बाकी जो भी ऑप्शन दिए गए हैं वो कोई सा भी करेक्ट नहीं होगा, वो सबके सब इनकरेक्ट हैं। और राइट आंसर होगा हमारा फॉर। नियर मीन्स होता है पास और नियर का अपोजिट पूछा गया है जो कि होगा फॉर, ऑप्शन नंबर फर्स्ट।
जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन के बारे में। तो स्टूडेंट हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है, the poet has not mention people as far from him. तो पोइट ने किन को मेंशन नहीं किया गया है जो उससे दूर है? तो ऑप्शन आपके सामने है, होपलेस है, डाउन ट्रोडन है, फॉरगॉटन है, एंगाइज्ड है। तो हमारा राइट आंसर होगा option number second, downtrodden. Downtrodden को मेंशन नहीं किया गया था, जो लोग उसके फार है उनमें डाउन ट्रोडन का जिक्र नहीं किया गया था। क्वेश्चन नंबर एट है, तो क्वेश्चन नंबर एट को सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट पे पूछा गया है, Mini sat in her wheel chair. जो मिनी है वो अपनी व्हील चेयर में बैठी हुई थी, व्हील चेयर पर बैठी हुई थी, लेकिन वो जो व्हील चेयर है वो कहाँ रखी हुई थी? तो व्हील चेयर पर तो बैठी थी, लेकिन व्हील चेयर कहाँ थी? उसके बेडरूम में थी, ड्राइंग रूम में थी, इन द बालकनी में थी या इन हर किचन। तो स्टूडेंट इसका राइट आंसर होगा इन द बालकनी. जी हाँ, मिनी अपनी बालकनी में व्हील चेयर पर बैठी हुई थी। ओके, तो राइट आंसर होगा in the balcony, option number second, question number eight है। जान लेते हैं स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर नाइन के बारे में। तो हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है, in spite of strong breeze children were interested in their. तो बहुत तूफानी हवा, बहुत ज़ोर की हवा चल रही थी, बारिश होने के आसार थे, उसके बाद भी जो स्टूडेंट थे, जो बच्चे थे, थोड़ी जो चिल्ड्रन थे, वो इंटरेस्टेड थे अपने गेम खेलने में। तो वो कौन सा गेम खेल रहे थे? Hide and seek, ball game, cricket या रनिंग एंड शूटिंग। तो इसका राइट आंसर होगा बाल गेम। जी हाँ, तो स्टूडेंट्स जो, जो बच्चे जो थे, जो चिल्ड्रन थे, वो अपना बाल गेम खेल रहे थे, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था, मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो रहा था, लेकिन वो अपने गेम में बिजी थे। तो वो कौन सा गेम खेल रहे थे? Ball game. क्वेश्चन नंबर टेन है, तो क्वेश्चन नंबर टेन का जान लेते हैं राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन पहले टेन को पढ़ लेते हैं। Mini's mother called her to come inside because. तो मिनी की मम्मी ने, मिनी की माता जी ने मिनी को अंदर बुलाया कि अंदर आ जाओ, भीतर की ओर आ जाओ। क्यों बुलाया, क्या रीज़न था? देखिए तो ऑप्शन आपके सामने है, वन टू थ्री ऑप्शन को रीड कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको डायरेक्टली इसका राइट आंसर बता देता हूँ। तो स्टूडेंट इसका राइट आंसर होगा it was, it was too windy to sit outside. It was too windy to sit outside, ये इसका राइट आंसर होगा option number first. Okay, option number first है। चलिए जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन के बारे में। तो स्टूडेंट हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है, Mini was a spastic, spastic is a person who. Mini जो थी वो एक स्पैस्टिक गर्ल थी, लेकिन स्पैस्टिक कौन होता है? तो यहाँ पे ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो देखिए मैं इसका राइट आंसर बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर फोर होगा has no control over his legs. तो spastic is a person who has no control over his legs. तो स्पैस्टिक वो पर्सन होता है जिसको अपने लेग्स पर, अपने हैंड्स पर, या उसको हम कह सकते हैं कंप्लीट बॉडी पर बर्थ से कंट्रोल नहीं होता है, कंट्रोलेशन नहीं होता है, उसी को कहा जाता है स्पैस्टिक। ओके, जिसको पक्षाघात की बीमारी कहा जाता है हिंदी में। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। ओके, चलिए बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के बारे में। तो हमारा ट्वेल्व नंबर का क्वेश्चन है, Mini had no friends because. Mini का कोई फ्रेंड नहीं था क्योंकि, देखिए ऑप्शन आपके सामने है, children were busy with their game, children did not like to play with her, Mini was new in the colony, Mini didn't play with the children. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का हमारा राइट आंसर होगा option number first, children were busy with their game. जी हाँ, तो वो जो चिल्ड्रन थे, वो जो बच्चे थे, वो अपने खुद के गेम में बिजी थे, इसलिए मिनी का कोई फ्रेंड नहीं था, मिनी का कोई मित्र नहीं था।
जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर 13 के बारे में। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 13 है, Mini's favourite pass time was. तो मिनी का जो सबसे अच्छा टाइम जो पास होता था वो कैसे होता था, कब होता था। क्वेश्चन नंबर जो 13 है, ऑप्शंस आपके सामने हैं, तो देख सकते हैं ऑप्शंस। मैं इसको राइट आंसर आपको डायरेक्टली बता देता हूँ। इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड। जी हाँ, मैं इसको और क्लियर आपको बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर सेकंड है, आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होगा। To watch the children at their play. जी हाँ, तो मिनी का सबसे अच्छा टाइम, जो फेवरेट टाइम था, जो पास होता था, तो वो टाइम पास वो किस तरीके से सबसे अच्छे तरीके से पास करती थी, जब watch the children at their play, तो वो बच्चों को खेलता हुआ देखकर अपने टाइम को पास करती थी। वही उसका सबसे अच्छा टाइम होता था, वही उसका फेवरेट वक्त होता था जब वो बच्चों को खेलता हुआ बालकनी में अपनी व्हील चेयर पर बैठे हुई देखती थी। चलिए स्टूडेंट्स जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर फोर्टीन के बारे में। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 14 है, मैं इसको थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ जिससे आपको क्लियर दिखाई दे। क्वेश्चन नंबर 14, क्वेश्चन नंबर 14 है, who fed the duck with an ink filler. तो वो जो डक थी उसको आ, किसके द्वारा खिलाया गया, उसको किसने खिलाया। Who fed मतलब किसने खिलाया। फेड फीड की सेकंड फॉर्म है। फेड क्या है, फीड की पास्ट फॉर्म है, और फीड मीन्स होता है खिलाना। जी हाँ, फीड मीन्स होता है खिलाना, किसी को खाना खिलाना, प्ले वाला नहीं, किसी को खिलाना, खाना वगैरह खिलाना। तो who fed मतलब किसने खिलाया, वो जो डक है, डक को इंक फिलर से खाना किसने खिलाया। तो मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर होगा मिनीज मदर, मिनी की माता जी ने। मिनीज मदर एपोस्ट्रोफी एस है, जिसका मतलब काकी के होता है, तो मिनी की माता जी ने उसको खाना खिलाया था डक को। क्वेश्चन नंबर 14 का ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर 15 के बारे में। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 15 है, the author advises his son to learn never to prejudice against. Question number 15 है, राइट आंसर चले लीजिए, तो इसका हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड। जी हाँ, ऑप्शन सेकंड होगा कंसीव। जी हाँ, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा इसलिए ज़्यादा मैं इसको डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करा रहा हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मैं Question bank को एक्सप्लेन करा चुका हूँ, डिटेल में आपको ऑप्शंस बता चुका हूँ, इसलिए इस क्वेश्चन पेपर को सोल्व करा रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा फास्ट चल रहा है जिससे कि वीडियो ज़्यादा लंबा ना खींचे। लेकिन स्टूडेंट्स मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा, बिना पॉज किए, बिना स्किप किए, जिससे कि आपके सारे जो क्वेश्चन हैं क्लियर हो जाएंगे। बोर्ड एग्जाम में इस टाइप से ही क्वेश्चन आपके पूछे जाने वाले हैं। और वीडियो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक तो कर देना, लाइक बटन आप जल्दी से दबा दीजिए। चलिए जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर 16 के बारे में। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 16 है, मैं थोड़ा सा इसको क्लियर कर लेता हूँ। क्वेश्चन 16 में पूछा गया है, the father wishes his son to keep up appearance himself as blank space against the idle sneers of the world. Okay, options आपके सामने हैं, एनाटिक, डिफेंस, ऑफेंस, डिस्पाइस। तो क्वेश्चन नंबर हमारा 16 है, इसका हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड डिफेंस। जी हाँ, डिफेंस। अब ये कहाँ से हुआ, आपसे मैंने ऑलरेडी बोला है कि चैप्टर्स को डिटेल में रीड कीजिए। यदि आप इसको डिटेल में रीड करते हैं तो ये सारे ऑप्शंस आपको आपके चैप्टर में ही मिल जाएंगे, वही इसका मेन सोर्स है, ऑप्शन नंबर थर्ड डिफेंस। चलिए जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर 17 को। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 17 है, the author want his son never to blank space anyone at all. Question number 17 है, तो हमारा इसका राइट आंसर होगा 17 का ऑप्शन नंबर सेकंड डिस्पाइज। जी हाँ, डिस्पाइज, ये इसका राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 18 है, क्वेश्चन नंबर 18 के बारे में पूछा गया है, तो चलिए मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर 18 हमारा है Hazlitt tells his son, Hazlitt मतलब जो कि इसके राइटर हैं, tell his son that the first lesson to learn is that there are other people in the world beside. Options आपके सामने है, हिमसेल्फ है, योरसेल्फ है, my self है, देमसेल्फ है। तो क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर होगा योरसेल्फ। जी हाँ, इसका राइट आंसर था योरसेल्फ। क्वेश्चन नंबर 19 है, जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर 19 के बारे में। तो हमारे क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा गया है students, true blank space is the only true morality और ट्रू विजडम। ऑप्शंस आपके सामने है, इंसैनिटी, इक्वालिटी, एमिटी या पोलाइट। तो क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड, इक्वालिटी। जी हाँ, equality. True equality is the only true morality. Okay, तो इक्वालिटी इसका राइट आंसर है option number second. Question number 20 के बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 को जान लेते हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 20 है, a good old rule as mention as the lesson is. तो क्वेश्चन नंबर 20 है, 20 का हमारा राइट आंसर होगा hope for the best, hope for the best. तो ये सारे आंसर्स जो आपको मिल रहे हैं, जो आपको मैं आपको बता रहा हूँ, ये बेस्ड है आपके चैप्टर से। ये जो सोर्स, मेन सोर्स जो है वो आपके चैप्टर्स हैं। चैप्टर्स को आप डिटेल में रीड करेंगे तो आपको ये सब मिल जाएंगे। और ऑलरेडी मैंने वीडियो जो Question bank की बनाई है फर्स्ट और सेकंड की, उसमें ये क्वेश्चंस आपको मैंने एक्सप्लेन कराए हैं, लेकिन थर्ड की और फोर्थ की अभी नहीं बनाई है, उसकी भी जल्दी से वीडियो बनाने वाला हूँ, बहुत जल्दी वो वीडियो भी आने वाली है। तो क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर होगा hope for the best, option number 4। Question number 21 को सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 है, as you know nothing of the unfamiliar persons learn never to. Okay, तो क्वेश्चन नंबर 21 है, as you know nothing of the unfamiliar persons learn never to. तो क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर होगा option number 3। Okay, conceive prejudice against others, ये इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 22, तो क्वेश्चन नंबर 22 है, इसका क्वेश्चन है we should never despise anyone for his. Options आपके सामने है, रिचनेस है, गुडनेस है, पॉवर्टी है, सक्सेस है। तो हमारा 22 का ऑप्शन होगा हमारा ऑप्शन नंबर 3, पॉवर्टी। जी हाँ, poverty. We should never despise anyone for his poverty. तो हमें किसी का तिरस्कार नहीं करना चाहिए, किसी का बाइकाट नहीं करना चाहिए, उसकी गरीबी की वजह से, उसकी पॉवर्टी की वजह से उसका बाइकाट नहीं करना चाहिए। ओके, ये क्वेश्चन नंबर 22 का राइट आंसर था ऑप्शन नंबर 3। जान लेते हैं क्वेश्चन नंबर 23 के बारे में। तो स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 23 है, in the first stanza of wonderful world the poet describes the worlds. Okay, तो क्वेश्चन नंबर 23 है, 23 में ऐसे पूछा गया है कि जो फर्स्ट स्टेंजा है वंडरफुल वर्ल्ड, जो कि पोएम का नाम है, poet describes the worlds, the worlds को वो किस चीज़ से डिस्क्राइब किया है, ब्यूटी, वैल्यूज, ग्रेटनेस या वेस्टनेस। तो क्वेश्चन नंबर हमारा 23 का राइट आंसर होगा ब्यूटी। जी हाँ, ब्यूटी, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ये इसका राइट आंसर है 23 का। डाल लेते हैं 24 को, तो क्वेश्चन नंबर 24 है, How do the poet addresses the earth in the third stanza of this poem? Okay, how do the poet address the earth? तो पोइट अर्थ को संबोधित करता है, एड्रेस करता है थर्ड स्टेंजा में किस नाम से? ओके, तो क्वेश्चन नंबर 24 है, ऑप्शंस आपके सामने ब्यूटीफुल, वंडरफुल, फ्रेंडली या ग्रेट। तो क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3 फ्रेंडली। जी हाँ, राइट आंसर क्या होगा? फ्रेंडली। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 जो कि लास्ट है इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 25 है, इसमें पूछा गया है there is wonderful grass on the world's. Okay, options आपके सामने है, इसका राइट आंसर होगा ब्रेस्ट। जी हाँ, ब्रेस्ट, चेस्ट, हेड, बॉडी ये नहीं होगा, ऑप्शन होगा ब्रेस्ट। तो ये थे 25 क्वेश्चंस जो कि ऑब्जेक्टिव्स थे आपके Half Yearly Exam के। जो क्वेश्चन पेपर है, क्वेश्चन पेपर को मैंने एक्सप्लेन करा दिया है, इसके 25 objectives को मैंने एक्सप्लेन करा दिया है। तो स्टूडेंट्स उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आप इस क्वेश्चन पेपर से सेटिस्फाइड हुए होंगे। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सारे फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और हाँ स्टूडेंट्स, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहेंगे। यदि आपका कोई कमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके बता सकते हैं।